हाँ जी, हम आज डिस्कस करेंगे विक्टर Vroom की एक्सपेक्टेंसी थ्योरी। देखो यहाँ पर क्या चीजें हैं, पहली बात तो ये देखना ये किसकी थ्योरी है, इकोनॉमिक्स और साइकोलॉजी दो चीज़ों से मिलकर बनी है, ठीक है, ध्यान से पढ़ना ये वाली चीज़ भाई। 1964 में विक्टर Vroom ने डेवलप की। क्या कहा कि जो मोटिवेशन है ना आपका, जो मोटिवेशन जो फोर्स है आपकी, वो डिपेंड करती है आपकी तीन चीज़ों पर, वैलेंस, इंस्ट्रूमेंटलिटी और एक्सपेक्टेंसी। ठीक है, वैलेंस, इंस्ट्रूमेंटलिटी और आपकी एक्सपेक्टेंसी। अब देखो कि ये कैसे क्या बात कर रहा है, पहले इन तीनों का मीनिंग आपको पता होना चाहिए। वैलेंस का मतलब होता है कोई रिवार्ड, जैसे आप नेट करना चाहते हो या नहीं करना चाहते, ये आपका वैलेंस हो गया। दो चीजें बनी, या तो पॉजिटिव या नेगेटिव, या आप क्या हो न्यूट्रल हो, आपको पता ही नहीं कि आपको करना है या नहीं करना, मतलब जीरो वैलेंस। क्या हुआ, एक तो पॉजिटिव, एक आपका नेगेटिव और एक आपका जीरो। पॉजिटिव मीन्स आप वो रिवार्ड चाहते हो, नेगेटिव नहीं चाहते, जैसे आप यूपीएससी नहीं करना चाहते या करना चाहते हो, तो देखो आप। और तीसरा है नो, अभी आपको पता ही नहीं आपको करना क्या है। तीन बातें समझ में आई आपको, ठीक है। दूसरा आपके पास आया कि, अ, बैलेंस का मतलब how much one wants to reward, एक आया एक्सपेक्टेंसी। एक ये क्या बताता है एक्सपेक्टेंसी कि one estimate of the probability that efforts will result into successful performance. आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि जो आप एफर्ट्स करोगे, जो आप, आप, आप अपने एफर्ट्स लगाओगे, उससे आप सक्सेसफुली आप नेट हो जाएगा आपका। समझे मेरी बात को? इंस्टो-, आपने क्या समझा एक्सपेक्टेंसी में कि आप जो एफर्ट्स करोगे उससे आपका नेट आपका क्वालिफाई हो जाएगा, ठीक है। आपका है instrumentality, one estimate that performance will result into reward. देखो ये, ये थोड़ी सी चीज़ आपको कॉम्प्लिकेट करेगी, अलग सी मिलेगी आपको। देखो बैलेंस में हुआ कि एक रिवार्ड चाहते हो या नहीं आप, एक्सपेक्टेंसी में आप ये एस्टिमेट करो कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि आपके एफर्ट्स रिजल्ट में कन्वर्ट हो जाएंगे या नहीं, और जो आपकी इंस्ट्रूमेंटलिटी वो ये कह रहा है कि आप अपनी परफॉर्मेंस जो दोगे वो आपके रिवार्ड उससे मिलेगा या नहीं मिलेगा। देखो तीनों में, इनमें थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन मिलेगा आपको। यहाँ पर आप प्रोबेबिलिटी लगा रहे हो, प्रोबेबिलिटी क्या लगा रहे हो कि जो आपके एफर्ट्स होंगे वो सक्सेसफुल परफॉर्मेंस में आपका रहेगा नहीं, सही से पेपर अटेम्प्ट हो गया या नहीं हो गया, इस तरीके से आपका आ गया। और उससे जो पेपर अटेम्प्ट करोगे, जो परफॉर्मेंस आप दोगे, उससे वो रिजल्ट आपका रिवार्ड में कन्वर्ट होगा या नहीं, मीन्स आपने पेपर से जो कट ऑफ है उससे ऊपर आपके आ जाएंगे या नहीं आ जाएंगे। वैलेंस का मतलब हुआ कि आप कोई रिवार्ड चाहते हो या नहीं चाहते।
ठीक है, एक्सपेक्टेंसी जो एफर्ट्स आप लगाओगे उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है कि वो एफर्ट्स आपकी परफॉर्मेंस में कन्वर्ट हो जाएँगे। और इंस्ट्रूमेंटलिटी क्या कहती है कि जो परफॉर्मेंस है वो आपकी रिवार्ड में कन्वर्ट हो जाएँगे या नहीं। आई समझ में या नहीं? वैलेंस मीन्स आप रिवार्ड चाहते हो या नहीं चाहते। एक्सपेक्टेंसी कि आपकी जो क्या प्रोबेबिलिटी है कि जो आप एफर्ट्स करोगे वो आपके परफॉर्मेंस में कन्वर्ट हो जाएँगे या नहीं, यानी आपकी बेटर अटेम्प्टेशन पूरा, अ, मतलब अच्छे से मार्क्स अटेम्प्ट करने वाली, और जो आपके मार्क्स आए क्या उन मार्क्स से आपका नेट जेआरएफ हो जाएगा नहीं, यानी कट ऑफ से ऊपर आ जाओगे या कि नहीं। तीन बातें समझिए आप। वैलेंस मीन्स रिवार्ड चाहते हो या नहीं। सेकंड आपका एक्सपेक्टेंसी कि हार्डवर्क कह सकते हो आप कि उसकी प्रोबेबिलिटी की जो हार्डवर्क से जो मार्क्स आपने रखा है 180, तो 180 आपके आ जाएँगे नहीं, क्या 180 आने के बाद आपका नेट हो जाएगा कि नहीं, वो इंस्ट्रूमेंटलिटी में जाएगा। तीनों चीजें आपकी अगर पॉजिटिव है तब आपको मोटिवेशन मिलेगा। मेरी बात समझ में आई? यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर जो लिखा है मोटिवेशन, वैलेंस, इंस्ट्रूमेंटलिटी और एक्सपेक्टेंसी। अगर देखो पहली बात देखना, आप नेट करना ही नहीं चाहते, नेट करना ही नहीं चाहते, क्या आपका काम हो जाएगा? पेपर नहीं देने दोगे, आपने कितने एफर्ट कर लियो, नेट करना चाहते हो लेकिन आपका क्या है, हाँ ये बता रहा था मैं, देखो वैलेंस का मतलब आप चाहते हो नहीं, आप नहीं चाहते हैं तो काम होगा ही नहीं आपसे। दूसरा, आप में ये आपने ये सोचा कि मैं पढ़, पढ़ रही हूँ या पढ़ रहा हूँ और उससे मेरा नेट हो गया नहीं, अगर ये माइंड में डाउट आ गया ना नेगेटिवली चल के, क्या पता ना हो भाई बहुत ज़्यादा कंपटीशन ऐसे आते हैं माइंड में, तो भी नहीं होगा आपका। और ये सोच लिया नेट करके क्या कर लेना है मैंने, कुछ होना नहीं है, वो नहीं होना, तो भी नहीं होगा आपका। मेरी बात समझना इस बात को, आपकी लाइफ पे भी अप्लाई होता है। बैलेंस अगर नहीं चाहते तो काम नहीं होगा, पहली चीज़। दूसरा, आपके एफर्ट्स जो है, आपने सोचा कि इससे मेरा भाई मैं जो पढ़ रही हूँ ये काफ़ी नहीं है, तो भी आपका नहीं होगा। और तीसरी चीज़ क्या है आपकी, जो मेरे एफर्ट्स है, जो मैंने डाली, मेरी जो परफॉर्मेंस आई उसे रिवार्ड मिलेगा नहीं, और आपने सोचा क्या ही कर लेना है, तो भी नहीं होगा। तीनों चीज़ें पॉजिटिव, कैसे भाई मैं नेट करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। दूसरा, मेरे जो मेहनत है उसके अकॉर्डिंग मुझे चीज़ें मिलेंगी, मेरे वो परफॉर्मेंस आ जाएगी, और वो जो परफॉर्मेंस होएगी या नेट हो जाएगा उससे मुझे जो रिवार्ड मुझे चाहिए वो मिल जाएगा। अगर तीनों चीज़ें पॉजिटिव है तो आपको मोटिवेशन मिलेगा, अदरवाइज एक भी चीज़ अगर आपको नेगेटिव मिल गई, रिजेक्ट। समझ में आई बात? बैलेंस भी पॉजिटिव, इंस्ट्रूमेंटलिटी भी और एक्सपेक्टेंसी, ठीक है। नेगेटिव होते ही आप रिजेक्ट हो जाओगे। ठीक हो गई बात। तो ये कहा बैलेंस में, और ये, अ, इ-, इ-, इसी तरीके से होता है आपका, इसलिए इसको efforts reward, performance reward theory भी बोलते हैं, ठीक है।
ये देखो पहले एफर्ट्स परफॉर्मेंस रिलेशनशिप होता है, देखो लास्ट में सेटिस्फेक्शन और मिलेगा अभी आपको। पहले क्या हुआ, एफर्ट्स से परफॉर्मेंस आई, और परफॉर्मेंस से क्या मिलेगा, रिवॉर्ड, और रिवार्ड से क्या मिलेगा, पर्सनल गोल्स या आपकी रिलेशनशिप या सेटिस्फेक्शन। आपके पर्सनल गोल क्या, असिस्टेंट प्रोफेसर लगा, सेल्फ डिपेंडेंट बना, ये भी तो अजीब हो जाएगा ना आपका। तो इसको इस, इस तरीके से समझिए आप। पहले आपकी आई वैलेंस चाहते हो नहीं, वैलेंस के अकॉर्डिंग आपकी क्या बनेगी, एक्सपेक्टेंसी, और एक्सपेक्टेंसी के अकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंटलिटी, तीनों साथ आए, पॉजिटिव है तो मोटिवेशन, अदरवाइज नहीं है। और ये इस तरीके से बनेगा आपका efforts performance, performance reward, reward personal goals आपके उस तरीके से, ठीक है। उसके बाद आया आपके पास इसके देखो फीचर्स, देखो आप ध्यान से सुनना इसमें क्या है, सारा का सारा ना एम्प्लॉय सेंटर्ड है ये। एम्प्लॉयर का जो इन्फ्लुएंस है, जो लीडर है, उसका इन्फ्लुएंस को जीरो करके माना इस थ्योरी, ये सबसे बड़ी लिमिटेशन है इस थ्योरी की। देखो क्या कहता है, it is cognitive model of work motive, सारा का सारा दिमाग का खेल है, है ना। आपके दिमाग ने सोचा ये काम करना है या नहीं करना, दिमाग कहता है कि मेरे जो एफर्ट्स है वो परफॉर्मेंस में कन्वर्ट होंगे या नहीं होगा, और दिमाग ही ये कह रहा है कि वो जो परफॉर्मेंस आएगी उससे मुझे रिवार्ड मिलेगा या नहीं, तीनों चीज़ें आ गई, है ना। ओके, उसके बाद आया it is based upon individual different not group efforts. देखो इंडिविजुअल आपका अलग है, आप इनसे अलग हो, बस इतना ही है कि आप दोनों फ्रेंड हो, आप दोनों थोड़ी बहुत कोऑर्डिनेट कर लोगे, लेकिन थिंकिंग सबकी अलग अलग है। आपकी अपनी अपनी सोच है कि भाई करना है नहीं करना है, पढ़ना है नहीं पढ़ना है, सब अपने पे है ना। तीसरा आया कंप्लीट थ्योरी ऑफ मोटिवेशन। ये कंप्लीट थ्योरी है, ये बताता है कि that explain how, how much and why people behave in a particular way, कैसे करेगा, कितना करेगा और क्यों करेगा, ठीक है। और expected behaviour is more important. देखो ये कंप्लीट थ्योरी मान, है जो एक्सप्लेन करता हाउ, कैसे करेगा वो देखा आपने ऊपर, क्यों करेगा वो आपको ऊपर मिल गया वैलेंस से, कैसे करेगा वो देखो, और हाउ मच वो कितना करेगा वो एफर्ट्स के बारे में, इंस्ट्रूमेंटेलिटी के, तीनों बातें आ गई, तो इसलिए इसको कंप्लीट थ्योरी कहा गया। लिमिटेशंस ये है कि इसने एम्प्लॉयर की इन्फ्लुएंसर को तो मतलब ख़त्म ही कर दिया कि भाई एम्प्लॉयर तो कुछ कर ही नहीं सकता, कहीं दिखाए जो एम्प्लॉयर का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, कुछ नहीं, ठीक है। ये सिर्फ एक रेशनल मॉडल है, रेशनल का मतलब बहुत सोच समझ के अगर अप्लाई करें ना तब ये सक्सेसफुल है, नहीं तो नहीं है ये आपका, ठीक है। आई बात समझ में? और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन तो आपकी आएगी नहीं, ठीक है। एक लास्ट मॉडल है आपका Porter Lawler मॉडल, ये आपका पे एंड सेटिस्फेक्शन, जो आपको पे मिल रहा है उससे आप सेटिस्फाइड हो या नहीं हो। वर्क मोटिवेशन भी बोल देते हैं इसको, वर्क मोटिवेशन तो ये वो उसको बोलेंगे आपका लीडरशिप वाले को, आ, इसको बोलते हैं कि वर्क मोटिवेशन, लेकिन रियल में आपको वो दूसरा हम पढ़ेंगे वो है आपका। मेन प्रीमिसेस ये है कि मोटिवेशन फोर्स और level of efforts is not equal to satisfaction and performance. देखो क्या कह रहे हैं, जो मोटिवेशन है आपका और जो लेवल ऑफ एफर्ट्स है वो आपका इक्वल नहीं होता आपके सेटिस्फेक्शन और परफॉर्मेंस से। मतलब आपके अपने एफर्ट्स है, है ना, उससे जो आपकी परफॉर्मेंस आ रही है, कई बार क्या होता है जैसे आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ है ना, एग्जाम अच्छा हुआ, लेकिन उसके मार्क्स उसके अकॉर्डिंग नहीं आए मुस्कान, तो फिर क्या हुआ, क्या आप उससे सेटिस्फाइड हो या नहीं? तो ये कहता है कि जो एफर्ट्स के लेवल है वो क्या होते हैं ना, तो आपकी सेटिस्फेक्शन और ना ही आपकी परफॉर्मेंस के इक्वल नहीं होते। उसको मोटिवेट करना होता है कहीं ना कहीं हमने आपको, और वो कैसे होता है देखो आपके स्टेज में सबसे पहले हम डालते हैं अपने एफर्ट्स। आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रही हो, आपके एफर्ट्स चल रहे हैं अभी, ठीक है। फिर इससे क्या आएगी आपकी परफॉर्मेंस, और परफॉर्मेंस से आपको क्या मिलेगा, और रिवार्ड से आपको हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, जरूरी थोड़ी है। एफर्ट्स आपका क्या करेगा, जो भी आपका रिजल्ट है वो रिवार्ड के रूप में आपका कन्वर्ट करेगा। रिवार्ड, अ, मतलब, अ, परफॉर्मेंस आएगी, it is the result of efforts, abilities and जो भी आपकी ट्रेड्स, जो भी ट्रेड्स एंड रोल परसेप्शन जो भी आपके हैं उनसे आपकी परफॉर्मेंस आएगी और आपके क्या मिलेगा, रिवार्ड। आपकी रिजल्ट ऑफ परफॉर्मेंस इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक कैसे भी रिवार्ड आपको मिल सकता है, और इससे आपको क्या मिलेगा, सेटिस्फेक्शन। इसके लिए आप काम कर रहे होते हो, ठीक है। मेरी बात सुनना, अभी इसमें क्या कहा, ये चार स्टेजेस के Porter Lawler मॉडल है, वो ये कहता है कि आपके जो एफर्ट्स है, लेवल ऑफ एफर्ट्स है, मोटिवेशन है, वो आपके इक्वल नहीं होते आपकी परफॉर्मेंस रिवार्ड। इसको आपको पूरा करने के लिए आप अपने आप काम करते हो, क्योंकि आपको चाहिए सेटिस्फेक्शन। क्या चाहिए? और सेटिस्फेक्शन के लिए आप क्या करते हो, एफर्ट्स। एफर्ट से आपकी परफॉर्मेंस आती है, परफॉर्मेंस से आपको रिवार्ड मिलता है, और रिवार्ड से आप क्या होते हो, सेटिस्फाइड होते हो, Porter Lawler मॉडल में, ठीक है। आई बात समझ में? उसके बाद आया आपका Edwin Locke की गोल सेटिंग थ्योरी। देखो गोल सेटिंग थ्योरी क्या कहती है, Edwin Locke ने कही, अगर आप अपने एम्प्लॉयज को गोल सेटिंग में आप इन्वॉल्वमेंट कर लेते हो कि भाई ये गोल है तुम्हारे और इस, इस तरीके से काम कर ले, और उनको बता दे कि आपके गोल क्या है और आपका रोल क्या है, आपके गोल एंड रोल, इस गोल को अटेन करने में आपको रोल क्लैरिटी भी कर दे, गोल क्लैरिटी भी कर दे और रोल क्लैरिटी भी कर दे, तो आपके लिए क्या होगा, आप मतलब वो एम्प्लॉय अपने आप ही काम करता रहेगा, ठीक है। तो इसमें देखो क्या है आपका, ये अपने आप में क्या कहता है कि गोल्स, गोल्स जो होते हैं ना आपके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, वो अपने आप के मेजर सोर्स आपका वर्क मोटिवेशन का, काम करने का अपने आप में एक मोटिवेशन का कारण बन गया। जैसे आपका काम है कि नेट जे आर एफ आप करना चाहते हो, ये अपने आप में ही आपको पता है कि ये गोल है, नेट करना, अपने आप पढ़ने लग गए आप, नहीं आप अच्छे से पढ़ने पढ़ रहे हो, इसका मतलब क्या आपको करना है, सिंपल सी बात है, और करना है तो आप अपने आप पढ़ रहे हो। इसने क्या कहा, इसके जो वेरिएबल्स इंक्लूड किए किसमें, गोल सेटिंग थ्योरी में जो इंक्लूड हुए वो कौन कौन से हैं, वैल्यू एंड वैल्यू जजमेंट, आप किसी भी गोल को कितनी वैल्यू दे रहे हो और आपके अकॉर्डिंग क्या वैल्यू, देखो वैल्यू क्या यहाँ पर दो तरीके से मतलब है। एक तो वैल्यू का मतलब होता है आपके एथिक्स और दूसरा होता है एक वैल्यू में तो इम्पोर्टेंस। तो यहाँ पर जो बात हो रही है वो आपकी क्या है, इंपॉर्टेंस की बात हो रही है, ठीक है, वैल्यू एंड वैल्यू जजमेंट। दूसरा आपके इमोशंस एंड डिजायर्स, उसको नेट जे को करना है या नहीं, उसके रिगार्डिंग आपकी इमोशंस क्या है, आपकी डिजायर आप चाहते हो या नहीं चाहते, ठीक है, आपके इंटेंशंस क्या है गोल के रिगार्डिंग, करना चाहते हो या नहीं, ठीक है, आपके रिस्पॉन्सेज क्या है, आप एक्शंस कैसे करते हो और उसकी परफॉर्मेंस कैसे आती है, रिजल्ट, फीडबैक और रीइंफोर्समेंट, ये इसकी कंपोनेंट है गोल सेटिंग थ्योरी के। किसी एम्प्लॉय से रिलेटेड है, ध्यान से देखिए आप, एम्प्लॉय से है, देखिए आप एम्प्लॉय के, एम्प्लॉय को ही आप देख रहे हो, वैल्यू एंड वैल्यू जजमेंट उसी में देख रहे हो आप, ठीक है, उसके इमोशंस और डिजायर आपके, उसके गोल्स के प्रति, उसके इंटेंशंस गोल्स की, है ना, उसके रिस्पॉन्सेज कैसे हैं, एक्शंस कैसी है, परफॉर्मेंस कैसी है, रिजल्ट, फीडबैक और रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट। तो ये सब चीज़ें आपके क्या है, कंपोनेंट है किसके, गोल सेटिंग थ्योरी के। और ये देखो क्या कहता है, बेसिक थीम यही है इसकी कि आप अपने एम्प्लॉयज़ को गोल क्लियर कर दो, भाई तुम्हें ये करना है। फॉर एग्जाम्पल आप जब इसे गोल क्लैरिटी होती है वो डायरेक्ट इंपैक्ट डालती है आपकी परफॉर्मेंस को, आपको पता होगा कि करना क्या है, उससे आपकी, उसी के अकॉर्डिंग आपकी परफॉर्मेंस होगी। अगर एम्प्लॉय देखो पार्टिसिपेट कर रहा है गोल सेटिंग में, वो बेटर रहता है आपकी परफॉर्मेंस के लिए। और क्या होता है, goal itself as an act internal motivator, goal अपने आप में मोटिवेट, आप पढ़ रहे हो ना, किसी फोर्स से नहीं पढ़ रहे आप यहाँ, आप एक गोल के लिए बैठे हो जो कि आपको मोटिवेट करके यहाँ बैठा रखा है, नहीं सबको एंजॉय करना आता है, है ना, तो ये वाली चीज़ है, ठीक है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें कि जो फीडबैक होती है वो आपका बहुत ही क्रूशियल एस्पेक्ट होता है किसका, गोल सेटिंग में फीडबैक देते। जैसे मैं मालूम मैं आपको पढ़ाता जाऊँ पढ़ाता जाऊँ, मैं आपसे पूछूँ नहीं आप पढ़ रहे हो नहीं पढ़ रहे हो, कोई फ़ायदा नहीं फिर उस चीज़ का, टाइम से टाइम पता लगता रहेगा ना, तो फिर आपको क्लियर हो गया कि कैसे कैसे काम करना है, ठीक है। तो।